S S C staff selection commission की तरफ से एक रिक्रूटमेंट जारी किया है वेरियस पोस्ट को लेके, है ना, और phase nine two thousand twenty one selection post, okay, जिनका नाम है notice for phase nine two thousand twenty one selection post. तो इसमें तो इसमें जो काम मिलेगा आपको, काम ये है कि इसमें एसएससी के अंडर में जितने भी डिपार्टमेंट हो गए, डिपार्टमेंट में जितने भी पोस्ट जो खाली हो जाते हैं, ये उन लोगों को सिलेक्शन वगैरह किया जाता है उसमें और उन लोगों को काम दिया जाता है। ओके, तो इस इस वीडियो में पूरा डिटेल के साथ बताऊंगा कि आप लोगों का फॉर्म फिलअप कब से चालू है, लास्ट डेट कब है, पेमेंट वगैरह कैसे करना है और इसका एलिजिबिलिटी क्या क्या है, कौन इसमें भाग ले सकता है और इसका एग्जामिनेशन सेंटर क्या है, एग्जाम्स कैसे होगा, सब कुछ मैं डिटेल के साथ बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो नोटिस है, नोटिस में दिया हुआ कि आप लोगों का जो date of submission of online application जो है वो आपका चौबीस तारीख से चालू हो चुका था कल, और पच्चीस दस मतलब पच्चीस अक्टूबर पच्चीस अक्टूबर इसका लास्ट डेट है। ओके, और ऑनलाइन पेमेंट वगैरह करने का जो लास्ट डेट है अट्ठाईस तारीख लास्ट डेट है। अगर आप चलान के थ्रू करना चाहते हैं ऑफलाइन, वो भी अट्ठाईस तारीख लास्ट डेट। ओके, एग्जाम जो आप लोगों का कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा और जो कि जनवरी या तो फरवरी में कभी भी हो हो जा सकता है। ओके, देखिए इसमें इसमें एलिजिबिलिटी की बात की, इसमें कैंडिडेट जो इंडिया से इंडिया के सिटीजनशिप से बिलोंग करते हैं, जो नेपाल के हैं, जो भूटान के हैं, वो लोग इसमें भर सकते हैं। ओके, तो इसमें भाग कौन कौन ले सकता है इसमें, तो इसमें जो एलिजिबिलिटी है इसमें कौन कौन इसमें भाग ले सकता है, ठीक है, जिन्होंने मैट्रिक पास किया है, जिन्होंने इंटरमीडिएट पास किया या किया है या तो जिन्होंने ग्रेजुएशन किया है, ये वही लोग कर सकते हैं, ठीक है। एज लिमिट के बात की जिनका ये जिनका एज है अठारह से लेकर तीस साल तक, वो लोग इसमें भाग ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो एग्ज़ाम, यहाँ पे इस, इस रीजन जो जो है यहाँ पे बता दूँ, सेंट्रल रीजन का है, Madhya Pradesh, M P R, northern region, eastern region, Karnataka, Kerala region, north east region, north western region, south region, western region. Okay, तो इसमें यही सब बताया गया। आपको क्या करना है, आपको स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का वेबसाइट में आना है। आने के बाद यहीं पे आपको चौबीस तारीख का नोटिस आपको मिल जाएगा। वैसे भी नोटिस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप जाके वहाँ से डाउनलोड करके पूरा डिटेल प्रोसेस पढ़ सकते हैं, क्योंकि टोटल वन थर्टीन पेज का पूरा पीडीएफ है। अगर मैं एक एक करके बताऊंगा तो वीडियो पूरा। तो एग्जामिनेशन फ़ीस की बात की जाए तो एग्जामिनेशन फ़ीस जो है आपका हंड्रेड रुपीज़ लिया जाएगा। एग्जामिनेशन सेंटर की बात की जाए अगर जो जो सेंट्रल रीजन से बिलोंग करते हैं, बिहार एंड उत्तर प्रदेश, जो भागलपुर, मुजफ्फरपुर, पटना, बरेली, कानपुर, लखनऊ, मेरठ, प्रयागराज, ये सब, मतलब ये जो फॉर्म फिलअप ये जो फॉर्म फिलअप होता है ये अपना जोन के हिसाब से एग्जाम फॉर्म फिलअप होता है। अगर आप जि, जिस जोन से आप बिलोंग करते हैं वही जोन का फॉर्म फिलअप आपको करना। अगर आप ईस्टर्न रीजन से बिलोंग करते हैं, मतलब झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, तो आपको ये सब प्लेस आपको मिलेगा एग्जाम को लेकर, ठीक है। तो इसमें अपना यहाँ पे सारा कुछ पोस्ट दिया हुआ, सारा कुछ पोस्ट, सारा कुछ एग्जाम्स सेंटर्स वगैरह सब कुछ दिया हुआ। और एग्जाम की स्कीम्स के बारे में बात की जाए, देखिए यहाँ पे general awareness, general general intelligence, general awareness, quantitative aptitude जो कि बेसिक अर्थमेटिक स्किल्स से बेसिक क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, और इंग्लिश लैंग्वेज से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। नंबर ऑफ क्वेश्चंस पच्चीस रहेंगे सब कुछ, और मैक्सिमम मार्क्स जो है फिफ्टी फिफ्टी करके रहेंगे, ठीक है। टोटल ड्यूरेशन के बात की जाए इसमें सिक्सटी मिनट्स का एग्जाम्स होगा। ओके, और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी है zero point five zero for each wrong answer का। ओके, तो मैट्रिकुलेशन, इसमें Syllabus की बात की जाए, जो लोग मैट्रिकुलेशन लेवल के थ्रू जो लोग फॉर्म फिलअप करेंगे तो उनसे जनरल जनरल इंटेलिजेंस इंटेलिजेंस से ये सब टॉपिक्स पूछे जाएंगे, जनरल अवेयरनेस से ये सब टॉपिक्स पूछे जाएंगे, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से ये सब टॉपिक्स पूछे जाएंगे, इंग्लिश लैंग्वेज से ये सब टॉपिक्स पूछे जाएंगे। जो लोग टेन प्लस टू, जो लोग जिन्होंने हायर एजुकेशन किया है, मतलब जिन्होंने प्लस टू किया, तो उनके हिसाब से क्या क्या टॉपिक्स पूछे जाएंगे एग्जाम्स में, देख लीजिए यहाँ पे दिया हुआ है। आप लोगों को जो एग्जाम्स होगा अपने कोर्स के हिसाब से, आपने जो भी क्वालिफाई किया उसके हिसाब से आप आप लोगों का एग्जाम्स करवाया जाएगा। ओके, और जिन्होंने ग्रेजुएशन किया, ग्रेजुएशन के हिसाब से यहाँ पे जो जो टॉपिक्स दिया आपको इसी को पढ़ना होगा। ओके, और एडमिशन थ्रू the examination के लिए आपको एग्ज़ाम्स तो जैसे मैंने आपको बताया कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा। ओके, देखिए एग्ज़ाम जब आपका सिलेक्शन हो जाता है, जैसे ही आपका एग्जामिनेशन ऑनलाइन बेस्ड होगा तो आपको एडमिट कार्ड, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपसे मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट वगैरह मांगा जाएगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट जिन्होंने प्लस टू किया है वो सब तो देना ज़रूरी है। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो दे सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। कास्ट कैटेगरी सर्टिफिकेट जो एस टी एस सी से बिलोंग करते हैं वो लोग ये वाला दे सकते हैं। फॉर्म फिलअप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आपको वहाँ से फॉर्म फिलअप करना है। सबसे पहले अप्लाई ऑनलाइन, सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन में करने करने के लिए आपसे यहाँ पे आधार का पूछा जाएगा आपके पास आधार है कि नहीं, तो यहाँ पे अपना येस करके अपना आधार नंबर दे दीजिएगा, वेरीफाई आधार नंबर दे दीजिएगा। टाइप ऑफ I D, किस टाइप ऑफ I D आपके पास है वो दे दीजिएगा। देने के बाद I D number दे दीजिएगा, आपका नाम दे दीजिएगा, verify name, have you ever changed your name, yes no, अगर आपने नाम चेंज किया है तो येस कीजिएगा, अगर नहीं किया तो नो कीजिएगा, ठीक है। Father's name, verify father's name, ये सब डिटेल्स आपको तो भरना ज़रूरी है। एजुकेशन बोर्ड, आपने कहाँ से एजुकेशन किया है, तो यहाँ पे कौन सा कौन सा बोर्ड से आपने अपना टेंथ या तो ट्वेल्थ किया है, सब कुछ यहाँ पे पूछा जाएगा। ओके, और ईयर ऑफ पासिंग, जेंडर, ये सब आपसे पूरे डिटेल पूछा जाएगा। करने के बाद फिर उसको आप सेव कीजिएगा। करने के बाद आपसे आपको यहाँ पे देखिए ये सब भरने के बाद फिर आपको सेव करना करने के बाद फिर आपका सेकंड प्रोसेस है जो कि एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। ये कर लीजिएगा। करने के बाद जिसमें एडिशनल कॉन्टैक्ट डिटेल्स वहाँ से और भी डिटेल्स पूछे जाएंगे, है ना, और डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। फिर आपसे यहाँ पे पूछा जाएगा फोटो एंड सिग्नेचर डिटेल्स, जो कि आपको यहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है। तो करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपके ईमेल आईडी में और आपके रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर में आ जाएगा। तो आप रजिस्ट वो वही आपका मेन रजिस्ट्रेशन नंबर है जो कि आप फर्दर काम के लिए यूज़ कर सकते हो। ओके, तो फॉर्म फिलअप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, आप जाकर वहाँ से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ओके, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये क्लियर पता चल गया। तो वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.